Good morning everyone, आज है 24 नमंबर और आज की इस वीडियो में हम 24 नमंबर से रेलेटिड कर्रेंट एफिर्स के जितने भी important question बन सकते हैं वो सारी की सारे discuss करने वाले हैं आप से request है की वीडियो में पूरे patience के साथ end तक बने रही हैगा और वीडियो के end में मैं आप से कुछ question भी पूछूंगा जिसका answer आपको इसी वीडियो के नीचे comment box में comment करके देना है तो आएए बिना time waste के वे वीडियो स्टार्ट करते हैं और हाँ वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो अगर आप किसी भी government exam की तयारी कर रहे हो like UPSC, SSC, NDA, Railway किसी भी exam की तो उसके point of view से ये channel और ये video दोनों आपके लिए काफी helpful सावित होगा अगर आप नभी तेक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस कर लिजेगा ताकि आने वाले हर सुबा छे बजे आपको इसी तरह के और भी वीडियो को नोटिफिकिसन देखने को मिलती रहे हैं आप वीडियो स्टार्ट करते हैं जैसा कि कल हमने पर लिया था तिरपनवे इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिव और अफ इंडिया में तेलगू सूपरस्टार चीरन जीवी को इंडियन फिल्म प्रसनालिटी अब दे इयर 2022 चुना गया खालिज जाबी दोहर लेखी गई देखने परड़ाईज अब फूड नामक पुस्तक को साहित के लिए जैसीवी अबर दोहर अबाइस दिया गया COP27 दोहरा गरीब देशों के समर्थन के लिए लॉस एंड डैमेज फंड लांच किया गया है 21 नमंबर को भारतिय सेना दोहरा राजस्थान में सत्रु नास अभ्यास का आयोजन किया गया हाली में गुजरात के हजीरा में रिलाइंस इंडिस्ट्रीज दोहरा भारत का पहला और दुनिया का सबसे बड़ा कार्बन फाइबर प्लैन्ट बनानी की घोसना की गई है अब बात करेंगे आज की कुछ important questions के बारे में पहला question है ग्लोबल इल्फोर्मेशन टेक्नलोजी रिपोर्ट जी आए टी आर दोहज़र बाइस के अनुसार कौन सा देश नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स में सिर्ष पर है तो याद रखना अमेरिका अमेरिका ये सिर्ष पर है नेटवर्क रेडिनेस इंडेक्स 2022 के अनुसार अमेरिका, सिंगापूर, स्वीडन, नीधरलेंड और सुर्जलेंड सबसे अधिक नेटवर्क तयार देशों में से सिर्ष पर है ठीक है बात करतें next question है next question है किस फॉरॉम ने गरीब देशों का समर्थन के करने के लिए loss and damage fund law and damage fund launch किया है तो याद रखना COP27 द्वारा यह गरीब देशों के समर्थन के लिए loss and damage fund को launch किया गया है देखो संयुक्त राष्ट जलवायू सिखर संबेरं COP27 में लगभग 200 जलवायू प्रभावूं से प्रभावित गरीब देशों का समर्थन करने के लिए Loss and Damage Fund को लांच करने की गोसना की गई है नेक्स्ट कोस्टिन है बात करेंगे नेक्स्ट कोस्टिन हाली में कजाकिस्तान के नई राष्टपती कौन बने तो याद रखना कासीम जोमाट तोकाइव को कजाकिस्तान का नया राश्टपती बनाया गया है और कुछ मैंने पहले ही हमने पढ़ा था कि कजाकिस्तान की राजदानी नूर सुल्तान से बदल कर अस्ताना कर दी गई है अबी current में केजाक्स्तान की जो राजदानी है वो अस्ताना है ठीक है next question है किस मंत्राले द्वारा भारत की पहली आत्महत्या रोक्थाम निती की सुर्वात की गई तो याद रखना केंद्रिय स्वास्त मंत्राले द्वारा की गई है एक रिपोर्ट के अनुसार पूरी दुनिया में लगबग 8 लाख लोग आत्महत्या करते हैं जिसमें से 1,64,000 लोग भारत से ही होते हैं ठीक है important question है आप से ध्यान रखिएगा next question है आरीज खंबाटा का हाल ही में निधन हो गया ये कौन थे तो याद खना रसना गुरूप के संस्थापक थे आप जो बच्पन में हम लोग रसना पीते थे तो उनी के ये संस्थापक थे रसना गुरूप के संस्थापक और अध्यक्ष खारिश खंबाटा का 85 वर्स की उम्र में एहमदाबाद में हिर्दे गती रुपने से मिर्थी हो गई 1976 में याद खना खंबाटा ने लोगपडिये संत्रे के स्वादवाली पे ब्रैंड के स्थापना की थे मैंने तो खास कर बच्पन में बहुत पिया रसना वो पानी में मिला के पिया करते थे एक दो रूपे में आती थे तो बहुत मज़ा भी आता था पीने में चलिए बात करते है नेक्स्ट कोस्टन की नेक्स्ट कोस्टन है हाली में किसने ग्रीन पोर्ट और सिपिंग के लिए भारत के पहले नेसनल एक्सलेंस सेंटर की घोसना की है तो सरवानन सोनोबाल यह फॉर्मर सीम थे असम के इन्होंने अभी हाली में नेसनल एक्सलेंस सेंटर की घोसना की है नेक्स्ट कोस्टन है हाली में देश का दूसरा नैनो खाद प्लांट कहां अस्थापित किया जाएगा नैनोख Adi Plant तो यादे ऋकाल हो ना these इसे आयो जित किया जाएगा नैनोख Adi Plant को देश का दूसरा ठीक है Next question है अहाली में किस वराज ने भारत का पहला हाती मृत्यूलेखा परिक्षा फ्रिक्षा ्थाचा पेस किया है तो अब यहाली में यह तमिलनाडू द्वारा किया गया है भारत का पहला हाथी मर्तिव लेखा परिक्षा है अब भात थोड़ी कि तमिलनाडू की तमिलनाडू से रिलेटेट गुछ इंपोर्टन चीज़े जान लेते हैं तमिलनाडू के राजधानी है चन्नाई, अस्थापना वीतीफ 14 अप्रेल को, वरतमान राजपाल है यहां के आरेन रभी, करेंट सीय में MK स्टालिन, टोटल जिने 38, राजकिये पक्षे यहां का पन्ना कबूतर, लोकनुरित भरत नाटियम, परोसी राज है आंधर परदेश क करना टक केरल, राजकिये भासा है, तमिल, देखो, तमिलनाडू के मुखमंतरी जो है अभी, करेंट, MK स्टालिन दोरा हाले में एनम एजुथम योजना की सुरवात की गई है, एनम एजुथम, यह हाल फिलाल कहीं कुछ करेंट स्किम से जो भी तमिलनाडू में चल रही है, मुखमंतरी MK स्टालिन दोरा सरकारी स्कुलों में मुफ्त नास्ता योजना की सुरवात की गई है, ठीक है, और हाली में तेरते वे सौर उर्जा सेयंत की अस्थापना तमिलनाडू में की गई, और तमिलनाडू ने बेस्ट माउंटेन हिल वी डिस्टिनेशन के लिए तो यहाँ पर मैं सिर्फ आपको एस वन लाइनर बता रहा हूं, आप इसे ध्यान रखना, अगर आप पूरे वीडियो को डिटेल में देखना चाते हैं, तो आप मेरे प्रिविएस वीडियो में जाके उसे देख सकते हैं, रिलाइंस इंडस्ट्री इस लिमिटेड द्वार हैं, आज का question of the day है, scale app का संबंध किस से है, और लेडि में बता चुका हूँ, second है, किसे हाल ही में PM कियर्स फंड का trustee बनाया गया है, दोनों simple question है, दोनों और लेडि मैंने अपने प्रिविएस वीडियो में डिसकस कर रखा है, तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देख मिलती रहे, तो आज की वीडियो कैसे लगे, वीडियो के बारे में अपनी राय, नीचे comment box में हमें जरूर दीजेगा, आपको अच्छी लगी, बुरी लगी, जैसी भी लगी हो, क्योंकि आपके comments को परके एक motivation मिलता है, और वीडियो आपको जैसी भी लगी हो, आप नीचे comment box में comment करके हमें जरूर बताईएगा, ताकि हम कूसिस करेंगे, और improvement करने की, ठीक है, तो आज की इस वीडियो को यही तक रखते हैं, मिलते हैं कल फिर से एक नए वीडियो में, तब तक के लिए, जै हिन्द, जै भारत.